नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फेड से हमारे इस पावरफुल मोटिवेशन यूटूब चैनल पे दोस्तों क्या आप जानते हैं कि महिलाओं के ये दो खास अंग उनके बड़े से बड़े गुप्त गहरे राजों को खोल देते हैं हमारे सात्रों में कुछ आईसी बिधाओं का लेक मिलता है जो की बहुत ही रोचक होती हैं इस ग्यान से हम सभी जीवन के आहम पहलू के बारे में जान सकते हैं सारी रिक अंगों का विसलेसर कर ब्यक्ति के चरीतर की ब्याख्या करना ही सामुद्रिक सास्तर है यह हिंदू सास्तरोद्वरा प्रदान की गई एक ऐसी बिथा है जिसे गहन अध्यन के बाद ही उजागर किया गया है सोचा जाए तो बर्थो लगया होंगे हर बिसे से संबंधित निसकर्स प्रदान करने में और बावी एक ऐसा निसकर्स जो हर रूप हर ब्यक्ति पर फिट बैठ सके अधितर लोगों का मानना है कि इस दुनिया में महिलाओं को समझ पाना एक टेहरी खीर के समान है इस संबंध में कुछ पुराने लोगों की एक कहावाद प्रचलित है जिसमें कहा गया है कि महिलाओं का सोभाव सोय भगबान भी नहीं समझ सकता तो हम कैसे समझेंगे पर आज हम जिस जानकारी से आपको अबगत कराने वाले हैं उससे आप महिलाओं के सोभाव के समंध में जान सकते हैं आपको बता दें महिलाओं को समझने के लिए अधिक दिमाग लगाने की आवसकता नहीं होती उसके सारे राज सोय उसके सरीर के ये दो अंग खोल देते हैं अगर आप भी अपनी किसी महिला मीत्र के समंधु में कुछ जानना चाहते हैं तो बस उसके सरीर के इन दो हिस्सों पर एक नजर डाल लीजिए जो कुछ इस प्रकार से बताया गया है लेकिन दोस्तों सबसे पहले करपे आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप वीडियो की भाबनाओं में खो जाते हैं और वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं और ये दियाँ, रोजाना इसी प्रकर के नालेजबल वीडियोज देखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को, फ्री में सस्क्राइब करके बिल आइकन को प्रिश कीजिए, अब चलिए दोस्तों, सामुद्रिक सास्त राउल, चारक के नीती के अंसार, बताते हैं महिलाओं के, उन आप उसके सोभाव और ब्यक्तित के संबंध में ग्याद कर सकते हैं, लाल पतले, चीकने और अच्छी से बाले होटों की महिलाएं, आपने सोभाव से बेहद, सेक्सी और अपने पती का प्यार आने बाले होती हैं, आईसी महिलाओं की सादे सुधा लाइप काफी अच्छी और ये किसी को भी जल्दी से अपना बना लेती हैं, एकदम लाल होट बाले लोग करमत होते हैं, और इन्हें अपने काम में काफी लगाव होता है, ये स्वभाव से गुस्यल होते हैं, बही अगर जिन महिलाओं के, निचले होट मोटे और काले होते हैं, बेजल्द अपने पती को खो सकती हैं, और दोस्तों नंबर दो है, गालों में डिमपल, चेहरे के डिमपल एक ब्यक्ति में आकरसर का बड़ा केंदर बन जाते हैं, किसी के दोनों गाल पर, डिमपल होते हैं तो किसी की एक ही गाल पर होते हैं, लेकिन एक हो या दोनों गालों पर ये बहुत स महिलाँ सोभाव से काफी दयालू भी होती हैं साथ ही जिन महिलाओं के गालू में डिमपल होते हैं उन्हें काफी भागवान माना जाता है विसुडू पुराण के अनुसार हस्ते समय जिस महिला के गालू में गढ़्धे पढ़ते हैं उसका बैबाहक जीवन सुख में होता है पती पतनी के भीच बेहतर सम्मन्द भी बने रहते हैं लेकिन सस्राज से जुड़े एक मामले में डिम्पल अच्छा नहीं मना जाता क्योंकि पुराणों के अनुसार जिस लड़की के गालों पर डिम्पल पड़ता है बहत सास के सुक से बंचित रहती है या तो उसकी सास नहीं होती है या फिर अगर सास हो भी तो उसका सुक बहुत दिनों तक नहीं मिलता है ऐसी लड़कियों में काम भाव बहुत अधिक होता है ऐसी लड़कियां काफी सौकीन होती है और इनके प्रेम समन्द भी कई लोगों से बनते रहते हैं